आपने जो है राजस्थान में एक रैली में एक कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर एक डारेक्ट पटाक किया आपने ये तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि ये वेल्ट डिस्ट्रिब्यूट करना चाहते हैं ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है, किसके पास कितना पैसा है, किसके पास कितना सोना है, सिल्वर है, चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बांट देना चाहते हैं क्या ये थ्रेट इतना रियल है, क्या आपको ऐसा दिखता है? कि मुझे मैनिफेस्टों देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी चाहब है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएंगे तिक पता नहीं अब उनकी वेस्तरता कुछ और है मैनिफेस्टों मैं उनकी तरफ से जो प फिर मुझे लगता भी तो इको सिस्टिम का बड़ा मिली पोगर लगता है अब मुझे सच्चा ही लेकर जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन इतजार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराइया है उसको कोई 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 कि निस्पक तरिए सा आता है तो अच पॉइंट आउट की है कि OBC का OBC reservation का जो है part लेकर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे और 2004-2014 के बीच में उन्होंने 4-5 बर ऐसा करने की कोशिश की भी है अरे भाई यह तो बड़ा interesting सवाल आपने पूचा है जरा मेरा जवाब लंबा हो जाएगा लेगे देश के नब्बे के दसक से यह मांग उठी है देश में समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया उसका विरोत किया उसको नब्बे के पहले कॉंगा दसक है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्ट्स ओबी सी के विचार के पक्ष में आने लगे अब उनके शेफारोसे कोगी वो नकारते रहें रिजक करते रहें दबाते रहें नब्बे के दसक में उनको दन लगा अब इसको जरा उनकी वोट बेंग की राज लितिक अनुसाब उसको टन दिया जाए उनhhhh उन्होंवे पहला पास की क्या शेफ में नाइंटी के दसक में अ video करना टका में उन्होंने धर्म लिझी अधार पर आपको याद होगा करना टका में उन्होंने धर्म के जबाना उस विचार को डिजेक्ट करना लेकिन राजनीती खाकर मुसल्मानों को OBC गोसित कर देना केंद्र से कॉंग्रिस गई 2004 तक यह प्लान ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ 2004 में उफिर आए तो आते ही आंद्र में मुसलिम को OBC कोटा देना ताय कर लिया मामला कोट में जाके उलज गया अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान में मिला हुआ है भारत के समसद ने दिया है समीधान के मुनभूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है 27 परसंट सैद लगाने की उन्होंने तहरी करती है डाका डालने की कोशिश की 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसेल की मीटिंग भी जी NDC की मन मोन जी ने बयान पर भाथ बड़ा हंगाम हो गया दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही 2009 के गोश्रापत्र में फिर से इसका जिकर किया 2011 में केमिनेट नोट है इसका 2011 के केमिनेट नोट में वो भी सी के 27 परसंट हिस्सा डाका डाल करके उस मैं से मुसल्मानों को दे देना उन्होंने ताई किया जी 2012 यूपी चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाइट कॉट ने इसको रिजक कर दिया रद कर दिया कानूनी जज्जमेंट आ गया एसी में गये सुप्रिम कॉट में गये वह भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला 2014 के गोश्रापतर में भी दर्व के आधार पर आरक्षण की बात कही है जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना तब तो कोई RSS वाले BJP वाले संविधान सपा में नहीं थे बाबा साब आमजरेकर जेसे लोग बैटे थे पंडित नरू जेसे बैटे थे साथार वल्डपाय बैटे थे देश के कई महापुर्श बैटे थे उन सबने लंबे चिंतन के बाद पाई किया था कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता 2024 के चुनाव में आप देख रहे हैं उनका मेनिफेस्टर और मैंने का इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है यह मुस्लिम लिगी नीतिय उन्होंने अपना रिशुर किया अब यह जो उन्होंने सित्या बनाई है मुझे बताईए कि देश के लोगों को यह जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहे हैं जिस प्रकार से लोग बापा साब आमबेट करको अब बानित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं जो कलम के धनी हैं जो निस्पक्ष हैं उनका इदाइत्व बनता हैं कि ऐसे थमाइदेश को वो एड्यूकेट करें सही चीज़े बताएं